हेलो ट्रेडर्स, आज कैसे हैं पहले आप लोग ये बताइए, कैसा रहा आज का दिन? ग्रीन रहा या रेड रहा? चलो आज मैं आप लोगों के लिए एक स्ट्रेटजी लेके आया हूँ, काफ़ी खतरनाक स्ट्रेटजी है ये। खतरनाक मैं इस वजह से बोल रहा हूँ, काफ़ी सीक्रेट स्ट्रेटजी है ये। और जो बड़े प्लेयर्स हैं, इंस्टीट्यूट्स हैं, वो नहीं चाहते हैं कि आप लोगों को इस स्ट्रेटजी के बारे में पता चले, क्योंकि उन लोगों का मेन सोर्स ही यही स्ट्रेटजी है और इसी स्ट्रेटजी से ही वो लोग कमाते हैं। नहीं नहीं नहीं, इस स्ट्रेटजी से वो लोग नहीं कमाते हैं। वो लोग जब कमाते हैं तो ऐसा पैटर्न बनता है। ये एक प्योर प्राइस एक्शन स्ट्रेटजी है, कोई इंडिकेटर नहीं है, कुछ भी नहीं है। फुल यहाँ पे प्राइस एक्शन का यहाँ पे यूज़ होना है, ठीक है। सो पहले मैं बता दूं, stoploss hunting और फेक ब्रेकआउट ब्रेकडाउन, ये स्ट्रेटजी उन लोगों के लिए है जो लोग सर्वाइव कर रहे हैं, स्ट्रगल कर रहे हैं बहुत ज़्यादा फेक ब्रेकआउट से, फेक ब्रेकडाउन से। ब्रेकआउट लेते हैं, किसी लेवल का उनके ब्रेकआउट हुआ, ब्रेकआउट लिया उन लोगों ने और वहीं से market reverse, stop loss hit. तो उनके सारे स्टॉप लॉस हिट होते हैं क्योंकि वो लोग ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन पे ही ट्रेड लेते हैं। अगर मैं अपने व्यू के हिसाब से बताऊं तो ब्रेकआउट और ब्रेकडाउन में तो ट्रेड लेने लायक है ही नहीं, क्योंकि भाई किसी जो रेजिस्टेंस है, सपोर्ट है, सप्लाई है, डिमांड है, ये चीज़ हर इंसान को दिखती है, हर ट्रेडर को दिखती है कि हाँ ये चीज़ है। और यही चीज़ इंस्टीट्यूट्स को भी दिखती है कि यहाँ पे सपोर्ट है, यहाँ पे रेजिस्टेंस है। और यूट्यूब में आप लोगों को ये सिखाया गया है कि रेजिस्टेंस मार्क करो, उसका ब्रेकआउट हो जाए तो लॉन्ग कर दो या बाई कर लो या सीई ले लो। सपोर्ट का ब्रेकडाउन हो जाए तो पीई ले लो, शॉर्ट कर दो या सेल कर दो। भाई हर जगह यही फैला हुआ है और इससे पैसा नहीं बनता है। जो बात, इससे पैसा बनाने बैठोगे तो अकाउंट्स पे अकाउंट्स खाली होते जाएंगे आपके, लिख के दे रहा हूँ मैं। अगर आप ऑप्शन बायर हैं तो, अगर आप ऑप्शन बायर हैं तो आपको एक अलग ही तरीके से सोचना पड़ेगा। आपको रिटेलर वाली थिंकिंग नहीं रखनी है। रिटेलर जो कर रहे हैं उनको करने दो, वो बर्बाद हो रहे हैं। आपको पीछे पीछे चलना है, किनके? जो बड़े प्लेयर्स हैं। अब आपके पास उतनी कैपिटल है नहीं कि आप बड़ा प्लेयर बन सके, तो आप एक काम करिए ना, आप लोग पीछे पीछे चलिए बड़े प्लेयर्स के, कि बड़े प्लेयर्स क्या कर रहे हैं, कहाँ जा रहे हैं, किस दिशा में जा रहे हैं, तो आप बस उनको फॉलो करिए, आपको प्रॉफिट और पैसा बनता रहेगा आप लोगों का, ठीक है। अब आते हैं वापस स्ट्रेटजी में, लेकिन एक दिक्कत है भाई स्ट्रेटजी में आने से पहले। ऐसी ऐसी स्ट्रेटजीज मैं आपको ला के दे रहा हूँ, मेरी स्ट्रेटजी को बैकटेस्ट करो और मुझे रॉन्ग प्रूफ करके दिखाओ। भैया हम यहाँ पे भीड़ में नहीं बैठे हैं कि कंटेंट बनाएं, हम यहाँ पे कंटेंट वाली कोई सीन नहीं इधर साइड भाई। प्योर स्ट्रेटजी है जो मैं यूज़ करता हूँ वही मैं आप लोगों को देता हूँ, फालतू का काम नहीं करता हूँ मैं कि हाँ ऐसे तो मैं चाहूँ तो जाने कितने इंडिकेटर दे दूँ आप लोगों को। ट्रेडिंग में इंडिकेटर की लिस्ट भरी पड़ी है कि हाँ भैया ये इंडिकेटर वो इंडिकेटर लो भैया, हमने देख लिया तीन चार ट्रेड की, हाँ ये इंडिकेटर काम कर रहा, चलो भैया कंटेंट मिल गया, बढ़ने लगे सब्सक्राइबर, आने लगे व्यूज़, और लोग देख भी लेते हैं इंडिकेटर वाली स्ट्रेटजी। अब भैया मैं इंडिकेटर को नहीं बोल रहा हूँ कि इंडिकेटर बुरे होते हैं, मैं ये बोल रहा हूँ कि मतलब कुछ फ़ायदा नहीं है इन सब चीज़ों से। मतलब इंडिकेटर बता दिया किसी ने, बस उसको फॉलो करते रहो। मैंने भी इंडिकेटर बताया है, मैंने बताया कि इंडिकेटर, आप जाइए इस उसकी पूरी बैक टेस्ट करिए, पेपर ट्रेड करिए, और अगर मैं गलत साबित हो जाऊँ, मुझे गलत साबित कर देना, मुझे अगर गलत साबित कर पाना कि नहीं वो तो स्ट्रेटजी ऐसी है, बेकार स्ट्रेटजी है, ये है वो है, तो गलत साबित कर देना। अभी मैं उस स्ट्रेटजी का पार्ट टू बनाने वाला हूँ, जो मैंने वीडियो डाल रखी है scalping स्ट्रेटजी, मैं उसका पार्ट टू बनाने वाला हूँ। और मैं एक बात आपको बता दूँ कि उस स्ट्रेटजी में आपको एक एग्जिट करने के लिए इंडिकेटर यूज़ करना है, सुपर ट्रेंड, क्योंकि हमको मालूम है आप लोगों ने पूरा लास्ट तक वीडियो देखी नहीं होगी। सो उस वाली स्ट्रेटजी में आपको इंडिकेटर यूज़ करना है एग्जिट करने के लिए या स्टॉप लॉस ट्रेल करने के लिए या फिर स्टॉप लॉस के लिए सुपर ट्रेंड यूज़ करना है। सुपर ट्रेंड की सेटिंग आप रख सकते हैं वन वन रख सकते हैं, या फिर आप उसकी सेटिंग रख सकते हैं फोर्टी और वन, लेंथ फोर्टी फैक्टर वन, ऐसे करके। सो चलो वापिस आते हैं अपनी इस स्ट्रेटजी पे, जो कि है stoploss hunting. ठीक है, आप लोगों के साथ होता क्या है, ये है आपका रेजिस्टेंस और उसके बाद ये है आपका सपोर्ट। ठीक है, अब मार्केट यहाँ पे ट्रेड कर रहा है, चलो भैया ट्रेड कर रहा है, ट्रेड। आप लोग सब लोग बैठे हुए हैं कि कुछ तो ब्रेक हो तो हम ट्रेड लें। यहाँ पे ये लो ब्रेक हो गया, आप लोगों ने यहाँ पे बाइंग कर ली और आप लोगों ने यहाँ पे ऐसे करके पोजीशन बना ली आप लोगों ने। चलो मैं पोजीशन बना के दिखा देता हूँ कैसे आप लोग, अरे यार हट गया यार, चलो मैं फिर से ड्रॉ करता हूँ। ये है रेजिस्टेंस, ये है सपोर्ट, मार्केट यहाँ ट्रेड कर रहा है, मार्केट ने यहाँ ब्रेकआउट दे दिया। ठीक है, अब मार्केट ने जब यहाँ ब्रेकआउट दे दिया, आप लोगों ने यहाँ बाइंग कर ली। बाइंग करते ही तुरंत यहाँ पे बड़े प्लेयर्स ने लो भैया स्टॉप लॉस हिट, जहाँ तक आप स्टॉप लॉस लगाओगे वहाँ तक ये मार ये आएगा स्टॉप लॉस खाने। अगर आपका स्टॉप लॉस यहाँ पे आपने बाइंग करी है इस जगह पे, और अगर आपका स्टॉप लॉस यहाँ पे लगा हुआ है तो मार्केट यहाँ पे आएगा, लेकिन आपका स्टॉप लॉस खाए बिना नहीं जाएगा, ये बात याद रखना। अब आप लोगों के साथ ये चीज़ होती होगी, और जब ब्रेकडाउन होता है किसी लेवल का तो उसमें भी ये चीज़ आप लोगों के साथ होती ही होती होगी। ये ट्रेड किया, ये मतलब ट्रेड कर रहा है प्राइस, उसके बाद किसी प्राइस ने ब्रेकडाउन दिया, सबने यहाँ पे, सबने यहाँ पे पुट ले ली, सबने ब्रेकडाउन पे सबने पुट ले ली और अपना स्टॉप लॉस रख दिया यहाँ पे, स्टॉप लॉस यहाँ, ये यहाँ। लो भैया तुरंत मार्केट जाएगा, स्टॉप लॉस खा के आएगा और आपकी हर ट्रेड फेल होगी। हर ट्रेड नहीं कह सकते, मैं तो मानता हूँ कि सत्तर परसेंट तो यहाँ पे फेक ब्रेकआउट में लोग फंसते ही फंसते हैं।
तो आप लोगों को डिफरेंटली कैसे काम करना है ये देखिए, मैं आप लोगों को बताता हूँ आपको लोगों को काम क्या करना है। अगर ये मार्केट चल रहा है, मार्केट यहाँ पे ट्रेड कर रहा है और आप लोगों ने फेक ये जो ब्रेकडाउन हुआ यहाँ पे आपने बाई नहीं किया, आप लोगों ने इंतजार किया कि देखता हूँ मार्केट का जो प्राइस है वो यहाँ सस्टेन कर रहा है कि नहीं कर रहा है। ब्रेक डाउन होने के बाद मार्केट का प्राइस मेरे सपोर्ट लेवल के नीचे सस्टेन कर रहा है कि नहीं कर रहा है, तो आप एक दो कैंडल का वेट करेंगे, ठीक है। उसके बाद क्या होगा, पहली candle break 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 down देने वाली कैंडल या उसकी नेक्स्ट कैंडल पक्का स्टॉप लॉस हिट करेगी। यहां से जैसे ही मार्केट ने स्टॉप लॉस हिट किया, क्योंकि जब यहाँ पे प्राइस था, बताता हूँ मैं आपको, इसकी साइकोलॉजी बताता हूँ मैं आपको, ये है लेवल, ठीक है, ये ब्रेक ब्रेक डाउन हुआ तो जो यहाँ पे जिन लोगों ने सेल किया है उनका अगर स्टॉप लॉस ऊपर हिट होगा तो अपनी पोजीशन एग्जिट करने के लिए क्या करेंगे, बाई करेंगे। और बाई करने के बाद क्या आएगा, बाइंग प्रेशर आएगा, और तब क्या होगा, प्रीमियम फटेंगे, कैंडल फटेगी, शेयर का भाव ऊपर जाएगा। ये intraday वालों के लिए भी है और ये ऑप्शन बायर के लिए भी है, ठीक है, और स्टॉक्स में जो करते हैं उनके लिए भी है। तो आप लोगों ने यहाँ क्या किया, आप लोगों ने यहाँ क्या किया ये बताइए। सपोर्ट और रेजिस्टेंस का ब्रेकडाउन या ब्रेकआउट होकर ट्रेड ना लेके आप लोगों ने यहाँ पे रिट्रेसमेंट वाला ट्रेड लिया है। आप लोगों ने यहाँ बड़े प्लेयर्स को फॉलो किया है। बड़े प्लेयर्स ने क्या किया, अपना दाव चला कि चलो भैया स्टॉप लॉस हिट, तुम भी उनके पीछे पीछे, हाँ भैया हम भी आ रहे हैं स्टॉप लॉस खाने सबका, रिटेलर्स का। बस अगर यहाँ रिटेलर्स मारे जा रहे हैं तो भैया तुम भी मारो रिटेलर्स को, जो रिटेलर्स मिले उसको मारो पकड़ के, तुम क्यों मार खा रहे हो रिटेलर्स की भीड़ में रह के। ये है। तो अब मैं आपको दिखाता हूँ इसको चार्ट्स में कि क्या है स्ट्रेटजी, ठीक है। रुको बस एक मिनट बस। देखो मैं तो ट्रेड लेता हूँ यहाँ पे इस स्ट्रेटजी से, मैंने कुछ लेवल्स ड्रॉ कर लिए, आप लोग भी लेवल्स ड्रॉ कर सकते हैं, ठीक है। मैंने लेवल कैसे ड्रॉ करता हूँ, जैसे आप लोग करते हैं, जैसे सब, जैसे दुनिया लेवल ड्रॉ करती है मैं भी वैसे ही लेवल ड्रॉ कर लेता हूँ। यहाँ पे देखो मार्केट ने रेजिस्टेंस लिया, मैंने यहाँ पे एक देखो लाइन खींची हुई है मेरी, ठीक है, ऐसे मैं लेवल ड्रॉ करता हूँ, ओके। और बिल्कुल कोई दिक्कत नहीं, आप लोग अपने हिसाब से वन आवर टाइम फ्रेम में लगाइए चार्ट को, ठीक है। बैंक बैंक निफ्टी के या निफ्टी के जिसको भी मे भी आपको ट्रेड करना हो, वन आवर टाइम फ्रेम में आप चार्ट लगाइए, उसमें आप लेवल्स ड्रॉ करिए, सपोर्ट रेजिस्टेंस सप्लाई डिमांड, ठीक। उसके बाद आप देखिए होता क्या है। यहाँ पे देखिए क्या हुआ मेरे साथ, मैंने ये ट्रेड कैसे ली। यहाँ पे ये जो लेवल है, इस लेवल का यहाँ पे देखो मार्केट ने ब्रेकडाउन दिया, ये ब्रेकडाउन दिया है, और इस ब्रेकडाउन में यहाँ पे लोगों ने पीई लिया, ठीक है, और स्टॉप लॉस रखा लोगों ने इस जगह और टारगेट रखा लोगों ने इस जगह। लेकिन क्या हुआ, और देखिए आपको एक एक चीज़ और बता दूं, लोगों ने बिल्कुल कितना कॉन्फिडेंस के साथ यहाँ पी लिया होगा, क्योंकि ये देखो कैंडल देखो, एक फुल बॉडी कैंडल बनी यहाँ पे, इसको एक तरीके से मारू बुजू कैंडल है ये। तो लोगों ने यहाँ पे खतरनाक तरीके से शॉर्ट किया होगा कि हाँ ब्रेक डाउन हुआ है, ब्रेक डाउन हुआ है, लॉस शॉर्ट करते हैं। लेकिन फिर क्या हुआ, मार्केट खा गई उन लोगों को, मार्केट ने कहा टाटा बाय बाय। और उसके बाद मैंने क्या किया, ये देखिए, जैसे ही दूसरी कैंडल ने यहाँ पे उसको जो ब्रेकडाउन हुआ था उसको फेक साबित किया, वैसे ही मैंने वहीं पे जैसे वो कैंडल क्लोज हुई, ये जो ग्रीन वाली कैंडल है यहाँ पे, ये वाली कैंडल, जैसे ही ये कैंडल यहाँ पे क्लोज हुई है वैसे ही क्लोज कहाँ होनी है, आपके लेवल के ऊपर, जिस लेवल का ब्रेकडाउन हुआ है उस लेवल के ऊपर देखो यहाँ पे कैंडल क्लोज हुई है। मैंने इस कैंडल पे, इस वाली कैंडल पे, रुको मैं दिखाता हूँ, मैंने इस वाले कैंडल पे ट्रेड ले लिया जैसे ये कैंडल ओपन हुई है, ठीक है। ये भी देखना पड़ता है ना कि गैप अप ओपन हुई है गैप डाउन ओपन हुई है। फिर देखिए मुझको कितने पॉइंट्स मिले यहाँ पे, 181 पॉइंट्स। टारगेट कैसे मैंने डिसाइड किया, ये देखो टारगेट मैंने कैसे डिसाइड किया, last time, last time market का रेजिस्टेंस ये था तो मैंने भी टारगेट ये डिसाइड कर लिया। स्टॉप लॉस कैसे डिसाइड करना है इसमें, स्टॉप लॉस के लिए ये देखो बेस क्या है अभी नीचे के लिए बेस क्या है, स्टॉप, अब यहाँ तक तो आप स्टॉप लॉस रखेंगे नहीं, ठीक है, यहाँ तक स्टॉप लॉस रखेंगे तो यह हो चुका। आपको बस सिंपल कुछ नहीं करना, बहुत छोटा स्टॉप लॉस रखना है आपको, आपको बहुत छोटा स्टॉप लॉस रखना है। स्टॉप लॉस ये रह, रहेगा आपका, जो भी ब्रेकडाउन हुआ है उसका बेस, ठीक है। तो बेस आपको ये दिख रहा है ना, बस यहाँ तक आपको स्टॉप लॉस रखना है। और उसके बाद अगर कैंडल, अगर मार्केट यहाँ से रिवर्स होकर यहाँ पे आके क्लोजिंग दे देता तो मैं अपना स्टॉप लॉस हिट करवा लेता, ठीक है। बहुत सिंपल है, आप लोग को बस माइंडसेट में और साइकोलॉजी में ध्यान रखना है और जो स्ट्रेटजी बता रहा हूँ इसको फोकस करना है। आप लोग कुछ भी करिए, देखिए हमेशा आपको फेक ब्रेकडाउन या फेक ब्रेकआउट नहीं मिलेगा। आप जिस स्ट्रेटजी में काम करते हैं उसमें करिए। मैंने जो पिविट रिवर्सल वाली स्ट्रेटजी डाल रखी है आप उससे प्रॉफिट करिए, लेकिन जब आपको ऐसा सिनेरियो दिखे कुछ मार्केट में तो आप इसको मत मिस करिए। मैं आपको और भी दिखा देता हूँ बहुत सारे ट्रेड, ठीक है। उसके बाद मैं ये देखिए, ये ट्रेड देखिए आप, ये लेवल था हमारा, इस लेवल में यहाँ पे देखिए इसने ब्रेकडाउन दिया है, ठीक है। लोगों ने आप पी लिया दबा के क्योंकि बड़ी कैंडल ने ब्रेकडाउन दिया है, ठीक है। एक फुल बॉडी कैंडल ने ब्रेकडाउन दिया ऊपर से सेलिंग प्रेशर लाते हुए, इसकी वीक भी देखी जाती है, देखो ऊपर से सेलिंग प्रेशर लाते हुए मार्केट ने यहाँ ब्रेकडाउन दिया। लोगों ने बहुत कॉन्फिडेंट होकर यहाँ पे पी ले लिया होगा, लेकिन नहीं हुआ क्या, ये देखिए एक इंगल्फिंग कैंडल ने यहाँ पे पूरा माहौल बदल दिया, एक इंगल्फिंग कैंडल ने पूरा माहौल बदल दिया। और जैसे इंगल्फिंग कैंडल बना तो मैंने तो पहले ही सोच लिया था कि भैया अब तो सी पक्का लेना है, ये ट्रेड तो मैं छोड़ ही नहीं सकता, सी लेना है तो लेना है, ठीक है। मैंने जैसे ही ये कैंडल की क्लोजिंग हुई, जैसे ही इस बड़ी वाली ग्रीन कैंडल क्लोजिंग हुई और सेकंड कैंडल ओपन हुई, मैंने यहाँ तुरंत ट्रेड ले लिया। और उसके बाद आप लोग को मैं दिखा दूं, ये देखिए मैं आपको दिखाता हूं, यहाँ पे मुझे 109 पॉइंट्स यहाँ पे मैंने कवर किए। टारगेट क्या था, ये देखो पिछला बेस, जो भी लास्ट रेजिस्टेंस या सपोर्ट है वो रहेगा आपका टारगेट। ये देखिए टारगेट ये रहा, ठीक है। और उसके बाद इसमें एक स्टॉप लॉस बन रहा था, काफ़ी बड़ा स्टॉप लॉस बन रहा था इसमें। सो, मैंने इसके लिए क्या किया कि मैंने स्टॉप लॉस कैसे डिसाइड किया इसमें कि अगर वापस से इस वाले लेवल के नीचे ये क्लोजिंग दे देगा तो मैं अपना स्टॉप लॉस हिट करा लूँगा, बस इस वजह से मैंने यहाँ पे स्टॉप लॉस ऐसा रखा है। ओके, अब चलते हैं दूसरी तरफ, दूसरी मैं दिखा देता हूँ आपको। लेकिन यार एक बात तो सुन लो मेरी, पहले सब्सक्राइब कर दो प्लीज़, एक मिनट के लिए, बस दो सेकंड का टाइम लगेगा सब्सक्राइब करने में, आपका नुकसान कुछ नहीं होगा भाई। देखो नॉलेज ही दे रहा हूँ ना, कोई गलत चीज़ तो बता नहीं रहा हूँ। और बेल आइकन दबा दोगे तो और अच्छी बात है, जब मैं वीडियो अपलोड करूंगा तो आपके पास टुन से घंटी बजेगी, जब घंटी बजेगी तो आपको थंबनेल देख के वीडियो देखने का मन करेगा कि लाओ भैया देखो कौन सी स्ट्रेटजी आई है। और जब आप लोगों स्ट्रेटजी देखो कुछ ना कुछ तो सीखोगे भाई। अगर अभी इस वीडियो से कुछ नहीं सीख रहे हो आप, नहीं अच्छी लग रही स्ट्रेटजी आपको, तो भी आप ना करो सब्सक्राइब, मैं नहीं चाहता आप लोग हमको सब्सक्राइब करें। अगर अच्छी लग रही है, पूरा वीडियो देख रहे हो, तब भी सब्सक्राइब तो कर ही दो, बेल आइकन दबा दो और लाइक कर दो प्लीज़। बैक टेस्ट करो इसका, उसके बाद हमको रिजल्ट बताओ कमेंट सेक्शन में कैसा है। अब अब मैं, मैं आपको थोड़ा सा बैक टेस्ट और करके दिखा देता हूँ पीछे जाके। यहाँ पे पीछे देखते हैं, यहाँ पे मैंने ये एक ट्रेड ली थी मैंने जैसे, ठीक है। यहाँ पे देखो, मैं तो मैंने विचार बना लिया था यहाँ पे ट्रेड लेने का कि मैं इसमें ट्रेड ले लूँगा, जैसे ही ये वाली कैंडल बनी है मैं यहाँ ट्रेड ले लूँगा, लेकिन नहीं, फिर मैंने सोचा कि चलो एक बार कंफर्मेशन हो जाने तो फिर मैं ट्रेड लेता हूँ। फिर मैंने यहाँ ट्रेड लिया। ये इसका जो थोड़ा अच्छा ट्रेड नहीं था, थोड़ा सही ट्रेड नहीं था, लेकिन फिर भी मैंने ले लिया क्योंकि उस दिन मेरे पास कोई भी ट्रेड नहीं था। यहाँ पे मुझे 112 पॉइंट फिर भी मिल गए, वन इस टू वन का यहाँ पे आर आर था और स्टॉप लॉस काफ़ी बड़ा था मेरा, लेकिन कोई दिक्कत नहीं, मैंने ट्रेड ले लिया क्योंकि मुझे बहुत कॉन्फिडेंस है इसमें फेक ब्रेकआउट और फेक ब्रेकडाउन वाली स्ट्रेटजी में। मैंने इसमें स्टॉप लॉस कैसे डिसाइड किया, मैंने यहाँ पे स्टॉप लॉस डिसाइड किया इससे कि ये देखो, ये है लास्ट यहाँ पे एक रेजिस्टेंस, तो एटलीस्ट यहाँ तक का तो मुझे चाहिए चाहिए। बाकी मार्केट और भी देखो ऊपर गया है, वो सब पूरा नहीं कवर कर सकते भाई हम, इतने बड़े हम गॉड नहीं है कि हम पूरा कवर कर लें, जितना हमारे बस में है उतना हम कर सकते हैं बस। हमें नहीं मालूम था कि मार्केट यहाँ तक जाएगा जाएगा, हमें बस इतना मालूम था कि मार्केट इस वाले लेवल तक आएगा ही आएगा। तो मैंने यहाँ तक का अपना टारगेट ले लिया और मेरा टारगेट यहाँ पे हिट हो गया विदाउट स्टॉप लॉस हिट किए हुए 112 पॉइंट। चलो और पीछे मैं आपको दिखाता हूँ, और पीछे दिखाता हूँ। ये देखिए यहाँ पे देखिए, अगर आप देखेंगे यहाँ पे मैं, मैंने क्या कहा, ब्रेकडाउन हुआ, लोगों ने यहाँ पे सी ली, उनका अच्छा चला, लेकिन हर बार ऐसा नहीं होता है ना। मतलब मैं बता रहा हूँ ना, अगर आप फेक अगर मान लो, मान लो मैं आपको दिखाता हूँ, अगर यहाँ पे आपने ट्रेड ले लिया होता, ठीक है, यहाँ पे आपने सी मतलब वो पुट ले ली होती, अगर आप ऑप्शन बाहर हैं, आप यहाँ पुट लेते या शॉर्ट करते, तो अगर आपका यहाँ पे स्टॉप लॉस हिट कर रही है ग्रीन कैंडल, यहाँ पे जाके स्टॉप लॉस हिट कर रही है ग्रीन कैंडल, तो आप तुरंत अपनी ट्रेड रिवर्स कर दीजिए। आप यहाँ सीधे कॉल ले लीजिए, टारगेट यहाँ तक के लिए, स्टॉप लॉस वापस इधर।
थोड़ा बहुत क्विकली सोचिए, तुरंत डिसीजन लीजिए, यहाँ पे टाइम नहीं रहता डिसीजन लेने का, सम-, समझ रहे हैं ना आप लोग। बस, और मैं आपको दिखाता हूँ आप पीछे चल के कि और मैं कहाँ कहाँ के मैंने इसकी ट्रेड, मैं इसको खुद ट्रेड करता हूँ यार, ये, यही सब स्ट्रेटजीज हैं जिनको ट्रेड किया जाता है। यह ट्रेड तो मेरा फेवरेट ट्रेड था, कसम से फेवरेट। इस ट्रेड को मैं कैप्चर नहीं कर पाया, नहीं तो मैं आपको इसको वीडियो बना के दिखाता। यहाँ पे पहली बात तो इतनी बड़ी कैंडल ने यहाँ पे जितनी, देखो जितनी ज़्यादा प्रेशर के साथ ब्रेकडाउन या ब्रेकआउट होता है ना, उतना ज़्यादा मुझे कॉन्फिडेंस आता है कि हाँ अगर ये फेक ब्रेकआउट साबित हो गया तब तो मैं इसको पकड़ लूँगा, ठीक है। तो हुआ क्या यहाँ पे देखो कितनी बड़ी कैंडल ने यहाँ पे ब्रेकडाउन दिया। अब लोगों के अंदर कॉन्फिडेंस कि पहली कैंडल इतनी बड़ी, दूसरी कैंडल इतनी बड़ी, तीसरी कैंडल तो कम से कम यहाँ तक तो जाएगी आएगी इस वाले लेवल तक। तो लोगों ने यहाँ पेल के शॉर्ट किया, खूब शॉर्ट किया लोगों ने, लेकिन नहीं, यहाँ पे पहले बनी विक्ड कैंडल, ठीक है। जैसे यहाँ पे इतनी बड़ी बड़ी विक्ड कैंडल बन गई तो मुझे, मैं समझ गया कि भाई अगर मार्केट को गिरना होता तो इस लेवल तक तो आ-, आराम से गिर जाता। जब इतनी ब-, बड़ी बड़ी कैंडल यहाँ बना दी है मार्केट ने, तो एक बड़ी कैंडल और बना के इस लेवल पे आकर रिवर्स होता। लेकिन नहीं भैया, अगर इस लेवल पे आकर रिवर्स होता तो रिटेलर पैसा कमा लेते, और रिटेलर पैसा कमाए ये ऑपरेटर चाहते नहीं है। तो यहाँ पे किया क्या, जैसे ही मैंने एक रिस्क लिया कि हाँ अब मैं यहाँ ट्रेड ले लूँगा, ठीक है, विक्ड कैंडल बनी यहाँ पे, और वैसे ही मैंने ट्रेड ले लिया। स्टॉप लॉस मैंने कैसे डिसाइड किया, फिर उसके बाद फेक, फेक ब्रेकआउट भी हुआ यहाँ पे, मतलब फेक ब्रेकडाउन भी बन गया। ये, ये जो है ये एरिया, ये एक फेक ब्रेकडाउन एरिया बन गया, ठीक है। उसके बाद स्टॉप लॉस मैंने कैसे डिसाइड किया, स्टॉप लॉस यहाँ पे मुझे कुछ दिख रहा था, ये एक यहाँ पे मुझे सपोर्ट दिख रहा था यहाँ पे, ये वाला, ये वाला, बस मैंने यहाँ तक का स्टॉप लॉस ले लिया, मतलब, मतलब टा-, टारगेट ले लिया यहाँ तक का मैंने। और मैंने स्टॉप लॉस इसमें कैसे डिसाइड किया, देखो मैं सब बता रहा हूँ, स्टॉप लॉस कैसे लेना है, टारगेट कैसे लेना है, सबका मैं लॉजिक बता रहा हूँ आप लोगों को। तो आप लोग सब्सक्राइब जरूर करिए। मैंने देखा है कि पंचानवे परसेंट लोग वीडियो देख लेते हैं लेकिन सब्सक्राइब नहीं करते हैं। यार दुख होता है यार, दिल से बुरा लगता है यार, ऐसा मत किया करो भाई मेरे, तुम लोग भाई हो यार, हम कोई स्टूडेंट नहीं हो हमारे, हम भी ट्रेडर हैं, तुम भी ट्रेडर हो। मेरे पास जो ज्ञान है मैं वो आपको दे रहा हूँ यूट्यूब के जरिए। कल को आपके पास ज्ञान होगा, आप भी अपना यूट्यूब चैनल बनाएंगे और कुछ ना कुछ यहाँ पे देंगे, या तो पेड या तो पेड कोर्स आप अपना लॉन्च करेंगे। मैं तो नहीं लॉन्च करने वाला पेड कोर्स, क्योंकि मैं जानता हूँ ऑप्शन बायर को कम कैपिटल होती है उन लोगों के पास, इस वजह से वो ऑप्शन बाइंग करते हैं, तो वो ऑप्शन बाइंग करे ही ना, ठीक है। और मैंने ये देखो यहाँ पे एक लाइन पहले ड्रॉ कर ली थी यहाँ पे कि अगर ये जो देखो व्हाइट लाइन दिख रही है, ये मैंने पहले यहाँ ड्रॉ कर ली, अगर व्हाइट लाइन के नीचे इसने क्लोजिंग दे दी किसी भी कैंडल ने तो मैं यहाँ पे स्टॉप लॉस अपना हिट करवा लूंगा अगर इस एरिया के नीचे गया। सो मैंने इस हिसाब से इस चीज़ को अपना बेस मान के मैंने स्टॉप लॉस यहाँ पे लिया था। स्टॉप लॉस हिट नहीं हुआ, मार्केट स्मूथली ऊपर गया। कितने पॉइंट्स मिले मुझको यहाँ पे, मुझको यहाँ पे 255 पॉइंट मिले थे। और मैं आपको पीछे दिखा देता हूँ, यहाँ पे देखिए फिर यहीं पे ये हुआ, ठीक है, देख लीजिए बिल्कुल सब आपके सामने है बैक टेस्टिंग। अगर आप ये देखो ये वाला ट्रेड मैंने नहीं किया था, ये वाला ट्रेड जो है ना ये मैंने नहीं किया था, यहाँ पे भी कोई ट्रेड करता था, ये देखिए इसका यहाँ पे अगर ये अगर करके कुछ रेजिस्टेंस बना देता वो, तो उसका टारगेट यहाँ तक का हिट हो जाता, ठीक है, लेकिन नहीं किया मैंने ये ट्रेड।
मिस हो गया मुझसे, नहीं मैं देख पाया होगा, क्योंकि मैं, मैंने पहले ही ये ट्रेड पकड़ ली थी, ये वाली ट्रेड कितने पॉइंट की, 205 पॉइंट की। लो भाई और क्या चाहिए, एक दिन में 205 पॉइंट आपको मिल रहे हैं। अगर आप इसमें सुपर ट्रेंड लगा देते, सुपर ट्रेंड अगर मैं यहाँ पे लगाता हूँ स्टॉप लॉस ट्रेलिंग के लिए, तो सुपर ट्रेंड भी देखो चल रहा है स्मूथली, इसने भी यहीं पे एग्जिट कराया इस जगह करीब। तो आप लोग को अगर ये टारगेट और स्टॉप लॉस ट्रेल नहीं करना आता, आप सुपर ट्रेंड लगाइए, कितना ईजी है यार, जितना कॉम्प्लिकेटेड बना रहा हूँ। यहाँ पे देखो, यहाँ पे ये ट्रेड क्या मैंने ली थी, ओके ओके ओके, देखो काफ़ी थोड़ा दिमाग लगाना पड़ता है यार ट्रेड लेने में। यहाँ पे मार्केट ने पहले रेजिस्टेंस तोड़ने की कोशिश करी, मार्केट घूम रहा था घूम रहा था यहाँ पे इस जगह, तो लोगों को लगा कि हाँ मार्केट घूम रहा है, इस बार अच्छा ब्रेकआउट देगा, लेकिन मार्केट ने ब्रेकडाउन दिया, बस लो लो भाई घूम गया मार्केट, यहाँ से ब्रेकडाउन देखे, ठीक है। यहाँ पे सबका स्टॉप लॉस हिट करवा दिया। उसके बाद मैंने ये सोच लिया था कि इतनी बड़ी कैंडल बनी है यार, ये ऐसे कैसे यार मैं ट्रेड ले लूँ, स्टॉप लॉस बहुत बड़ा हो जाएगा। सो मैंने सोचा कि जब ये वाला लेवल टूटेगा, ये वाला लेवल, सो मैं यहाँ पे ट्रेड लूँगा। जैसे ये लेवल टूटा मैंने यहाँ पे ट्रेड लिया और स्टॉप लॉस मैंने इस लेवल पे लगाया, ठीक है, क्योंकि ये मुझे एक बेस दिख रहा था। बस ईजी है यार, तुम लोग ऐसे ट्रेड करो अच्छे माइंडसेट के साथ। जो दुनिया कर रही है ना, जो जो, जो तुमको यूट्यूब में ज्ञान मिल रहा है, जो तुमको किताबों में ज्ञान मिल रहा है, वो सब ज्ञान मत यूज़ करो भाई मेरे, बर्बाद हो जाओगे वो सब ज्ञान यूज़ करोगे तो, ठीक है। ये देखो कैसे कैसे बेहतरीन बेहतरीन मैंने यहाँ पे ट्रेड पकड़े हुए हैं, देख लो भाई। यहाँ पे फेक ब्रेकडाउन लो भैया, क्या ट्रेड है सबका। मैं आपको बता रहा हूँ कि ट्रेड का लो तीन सौ इकसठ पॉइंट हमको यहाँ पे मिले थे। अब बताओ स्टॉप लॉस हिट किए हुए बिना स्टॉप लॉस देख लो मैंने क्या रखा, जो मैंने बताया था बेस, जो भी जिस जो भी कैंडल का बेस है वो स्टॉप लॉस होना चाहिए, ठीक है ना। सो आप लोगों को ऐसे ही काम करना है। स्ट्रेटजी अच्छी लगी तो सब्सक्राइब कर दो, लाइक कर दो, और बाकी Instagram में फॉलो कर लो। नीचे कुछ लिंक हैं, अगर एल्गो आपको पसंद है तो आप एल्गो Quantiply एल्गो है, बहुत अच्छा एल्गो है, आप उसको यूज़ कर सकते हैं, नीचे लिंक है उसका। और इंस्टा में फॉलो कर लीजिएगा। telegram अगर ज्वाइन करने का मन हो तो telegram ज्वाइन कर लीजिएगा। अभी नया नया चैनल है, telegram में मैं ऐसा कुछ डालता नहीं हूँ, लेकिन फिर भी फॉर फ्यूचर के लिए आप एक बार ज्वाइन कर लीजिए telegram. चलिए फिर यहीं से चलता हूँ मैं, आता हूँ नेक्स्ट टाइम एक और अच्छी स्ट्रेटजी लेके। चलो भाई, गुड बाय।